हालो स्टूरेंट्स, वेलकम तो दिस चैनल, आम यूर मैठ्स टीचर, तोड़े हम क्लास 10th, सीबेसी अन्स याटी बूक चैप्टर, पेर ओफ लिनियर एक्वेशन्स इन टू वेरियेबल, एक्ससाइस 3.6, क्वेशन बन पार्ट 5 को यहां पे सॉल्व करेंगे, इसके पेवेश वीडियोस को भी वाच कर लिए, ताकि आपको यह क्वेशन बहुत ही अच्छे से समझ में आ सके, ओकी, तो यह क्वेशन इस, solve the pair of linear equation by reducing them to a pair of linear equation, ओके, तो यह जो equation आपको given है, इनको reduce करके आपको solve करना है, अब यह आप देख रहे हैं, यह दोनों equation आपकी linear equation में नहीं है, ठीक है, तो अस linear equation के जो general form होती है, वो होती हैं आपकी, a1x plus b1y plus c1 equals to 0, a2x plus b2y plus c2 equals to 0, हम पहले इन दोनों equation को इस form में convert करेंगे, ओके, सो दिखें अभी, यह 7x minus 2y divides xy, xy है, ठीक है, अगर हम इसा split करदें, यानि कि xy को दोनों terms के divide में करदें, अलग-अलग, then क्या होगा, यहाँ पर देख लिजे, इसको हम बेले solve करेंगे, 7x divides xy minus, सो minus 2y divide xy equals to 5, ठीक है, सेम ऐसे हम second equation में भी करेंगे, इसको, 8x divide xy plus, सो use plus 7y divide xy equals to 15, ठीक है, 15, अभी दीखें, यहाँ से x और x, यहाँ से y and y, यहाँ से भी x और x, यहाँ से y और y, क्या हो जाएगा, cancel out हो जाएगा, यहाँ से देखें अभी आपको क्या बच्छेएगा, 7 into 1 upon y, ठीक है, minus यहाँ से 2 into 1 upon x, आपको बच्छेएगा, equals to 5, यहाँ से देखें क्या बच्छेएगा, 8 into 1 upon y, प्लस 7 into 1 upon x equals to 50, यह equation number आपकी 1, this is your equation number 2, ठीक है, यह equation 1 and 2 होगी, अभी क्या करेंगे, अभी भी यह linear equation में नहीं है, क्योंकि divide में इसके variables है, तो हम क्या करेंगे, इनको let करेंगे, ठीक है, let कर लिजे, let 1 upon y equals to u, sorry, 1 upon y equals to v ले लिजे, and 1 upon x equals to u, okay, अभी क्या करेंगे, दोनों equations में put कर देते हैं, ठीक है, तो हम प्लिक लिखते हैं, putting, 1 upon x equals to u, and 1 upon y equals to v, in equation 1 and 2, we have, what we have, अभी put करके हम देखलेंगे, 7 into y, 1 upon y equals to, हमें put करना है, v, ठीक है, तो यह v हो जाएगा, minus 2 into 1 upon x, 2, 1 upon x की replace में, u put करेंगे, u equals to 5, ठीक है, अभी यह linear equation है, separate करेंगे, equation number 3 हो जाएगे, आपकी, and इसको भी, यहाँ पर देखलेजे, 8 into 1 upon v, 1 upon y के replace पे हम v put कर रहे हैं, plus है, so plus, 7 into 1 upon x के replace पे u, so u equals to 15, यह भी linear equation में convert हो गई है, so this is your equation number 4, यह equation आपके 4 है, ठीक है, अभी हमारे पास दोनों ही linear equation है, ठीक है, अभी आपके पास, मैंने जितने भी methods बताए हैं, 3 methods आपको बताए हैं, बट इस, इसको मैं, elimination method से solve कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए, minus और plus है, ठीक है, u यहाँ से क्या हो सकता है, eliminate हो सकता है, so now, from equation 3 and 4, by elimination, method, ठीक है, अभी हम क्या करेंगे, 3 और 4 को, elimination method से solve करेंगे, तो यहाँ पर note down कर लेजिए, 7v minus 2u equals to 5, this is your equation number 3, and 8v plus 7u equals to 15 equation number 4, ठीक है, इसे हमें by elimination method solve करना है, बट अभी दिखिए, यहाँ पर u का coefficient 2 है, और second equation में, u का coefficient है, वो 7 है, तो अभी क्या करेंगे, हमें दोनों को क्या करना है, equal करना है, coefficient को, तभी दो plus और minus cancel हो पाएगा, तो क्या करेंगे हम, इस equation को 7, यानि कि equation number 3 को 7 से multiply करेंगे, and equation number 4 को 2 से multiply करेंगे, 2 से multiply करेंगे, तो यह 14 हो जाएगा, इसको 7 से multiply करेंगे, तो यह 14 हो जाएगा ठीक, तो अभी दिखे क्या हो जाएगा आपका, इसको 7 से multiply करेंगे, तो 7 7 से 49V minus 7 2 से 14U equals to 7535, ठीक है, इस equation को हम 2 से multiply करेंगे, तो 8 2 से 16V plus, so plus 7 2 से 14U equals to 15 to the 30, ठीक है, अभी देखे, आपका जो यह plus minus का U है, यह क्या हो जाएगा, cancel out हो जाएगा, totally cancel हो जाएगा, क्योंकि equal अभी हमने कर दिया है, ठीक है, अभी देखे क्या होगा, 49V and 16V, दोनों को sum करेंगे, तो यह आजाएगा, 65V equals to 35 plus 30 equals to 65, यह होता है, हमें यहां से किसकी बा 25 by 65, cancel out, that implies V equals to यहां से आपके पास केता हैगा, 1, आपके पास यहां से जो V की value आ गई है, वो कितनी है, 1, ठीक है, अभी हम क्या करेंगे, V की value को, equation number 4 में put कर देंगे, now, putting V equals to 1 in equation number 4, equation number 4 में हम put करेंगे, 8 into V की value है, हमारे पास 1, so 1 plus 7U equals to 15, ठीक है, तो 8 हो जाएगा, 8 को another side पर transform कर देंगे, यहां से 7U equals to 15 minus 7, sorry, 8 transform कर रहे हैं, तो यह 8 होगा, यहां से दिखें भी 7, U equals to 15 minus 8, this is your 7, ठीक है, यहां से U की हमें value शेये, तो U equals to 7 by 7, 7 बज़ा, 7, cancel out, तो यहां से U की value आपके पास कितनी आ गई, घरिए 1 आ गई है, तो हमारे पास यहां से U की value भी आ गई है, U and V, हम ने both value find कर नहीं है, अभी जह हमने lat किया था, हमने lat किया था, यहां पे दिखें, 1 upon Y equals to V and 1 upon X equals to U, तो हमें चाहिए value X and Y की ठीक है, तो जह हमने lat किया था, ठीक है, हमने लेट किया था 1 upon x equals to क्या लेट किया था, u तो u की value यहाँ पर put करेंगे तो अभी देखिए 1 upon x equals to u, याने कि u की value तो हमारे पस 1 है now by cross multiplication, cross multiplication कराएंगे तो 1, 1, 1 हो जाएगा x 1 को multiply करेगा, तो x equals to यहाँ से कितना आ जाएगा, 1, ठीक है 1 upon y equals to लेट किया था, v, ठीक है v की value आपके पास कितनी है, 1 ही है तो 1 upon y equals to 1 हो जाएगा, by cross multiplication करेंगे, तो 1, 1's a 1 हो जाएगा, और y, 1's a y हो जाएगा, तो y equals to यहाँ से कितना आ जाएगा आपके पास, y की value भी आपके पास कितनी आ गई है, 1 ही ठीक है, y भी आपका कितना है, 1 है तो now final answer यहाँ पर क्या करेंगे, लिख देंगे, ठीक है ठीक है, ठीक है, आप final answer क्या लिखेंगे Hence the solution of given equation is x equals to 1 and y equals to 1, x और y की value भी find करने थे, हमने वो क्या क्या है, find कर लिया है I hope आपको exercise 3.6 question 1 part 5 अच्छे से समझ में होगा फिर भी अगर आपको कोई में doubt है, दिन आप comment box में comment करके मुझसे बोच सकते हैं और अगर आपको मेरी video पसंद आती है, दिन please मेरे चैनल को subscribe करें और bell icon को press कर ले, ताकि आपको आने वाली notification मिल सेखें Thank you so much